हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल में स्वागत करता हूं। आज हम काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने साइकोलॉजी की एक इंपॉर्टेंट सीरीज स्टार्ट कर रखी है, जो सभी CTET exam, TET exam, HTET, DSSB, KVS या किसी भी टीचिंग एग्जाम सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो साथियों, आज के इस टॉपिक में हम देखेंगे मनोविज्ञान के संप्रदाय, जिसे हम बोलते हैं स्कूल्स ऑफ साइकोलॉजी। तो ये होते क्या हैं, इसके बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे। तो आप देख सकते हैं स्कूल्स ऑफ साइकोलॉजी मतलब मनोविज्ञान के संप्रदाय। तो सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि संप्रदाय होते क्या हैं। हालांकि आपने सुना होगा संरचनावादी, प्रकार्यवादी, लेकिन ये होते क्या हैं, ये संप्रदाय होता क्या है। तो मैं आपको सिंपल शब्दों में बताना चाहूंगा पहले कि संप्रदाय होता क्या है। मनोवैज्ञानिक अध्ययन के लिए एक मत, एक विचारधारा या विधियों का अनुसरण। मतलब जो ये संप्रदाय होता है, मान के चलो एक संप्रदाय है, तो वो एक संप्रदाय अगर कोई मनोवैज्ञानिक अध्ययन हो रहा है तो उसके लिए एक मत होगा उनका, एक विचारधारा होगी, या वो एक ही विधि का अनुसरण करेंगे, तो वो क्या होगा, संप्रदाय होगा। जैसे मैं आपको सिंपल शब्दों में बताना चाहता हूं, जैसे दस-दस बंदों का ग्रुप है, एक ग्रुप किसी अलग बात को मानता है, एक ग्रुप अलग बात को मानता है, मतलब उनकी विचारधारा भी अलग है, उनका मत भी अलग है, और वो विधि जो मतलब उनका मेथड है वो भी अलग है। तो साथियों इसमें यही होता है, जो संप्रदाय होते हैं, अलग संप्रदाय होते हैं, तो उनकी अलग एक मत होती है, एक विचारधारा होती है, और एक ही अलग विधि का वो अनुसरण करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं संरचनावाद क्या होता है। संरचनावाद होता है क्या है? तो सबसे पहले कोई भी टॉपिक अगर आप कर रहे हैं तो उसे इंग्लिश में समझना बहुत जरूरी है। हिंदी में उसके कई नाम हो सकते हैं, लेकिन इंग्लिश में मोस्टली आपको एक ही नाम मिलेगा। तो संरचनावाद क्या होता है? स्ट्रक्चरलिज्म। तो ये होता है संरचनावाद। तो संरचनावादी जो है इसमें प्रमुख प्रवर्तक कौन है? विलियम वुंट। मतलब विलियम वुंट कौन है? प्रमुख संरचनावादी। इसमें टिचनर, एडवर्ड और वेडफोर्ड, इनको भी संरचनावादी कहा जाता है। ये नहीं कि सिर्फ विलियम वुंट ही संरचनावादी हैं, टिचनर, एडवर्ड और वेडफोर्ड भी संरचनावादी हैं। क्वेश्चन सीधे तौर पे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि टिचनर किस संप्रदाय के हैं, तो संरचनावादी हो गए। इसके बाद इन्होंने क्या माना है जो संरचनावादी हैं, इनके अनुसार जटिल मानसिक अनुभव वास्तव में संरचनाएं हैं। जो जटिल मानसिक मतलब हमारे जो मेंटल एक्सपीरियंस होते हैं, मानसिक जो हमारा अनुभव होता है, वास्तव में इनके अनुसार क्या वो वो एक संरचना है।
मतलब वो क्या है? संरचनाएं हैं जो अनेक मानसिक स्थितियों से मिलकर बनी हैं, जो काफ़ी सारी जो मानसिक हमारी कंडीशंस हैं उनसे मिलकर बनी है। मतलब इन्होंने क्या कहा है, जो संरचनावादी है, इन्होंने मानसिक अनुभव को क्या माना है? संरचनाएं माना है। और वो किससे बनी है संरचनाएं? बहुत सारी मानसिक स्थितियों से मिलकर बनी है। तो आप समझ गए होंगे, जो मानसिक अनुभव है इनके अनुसार क्या है, वो संरचनाएं हैं, और जो काफ़ी सारी मानसिक स्थितियों से मिलकर बनी है। ये किनका मानना है? संरचनावादियों का मानना है। और प्रमुख संरचनावादी कौन है आप देख सकते हैं, विलियम वुंट और टिचनर, एडवर्ड और वेडफोर्ड को भी संरचनावादी माना जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं प्रकार्यवाद। प्रकार्यवाद का मतलब होता है फंक्शनलिज्म। तो साथियों इसके जो प्रमुख प्रवर्तक है वो कौन है? विलियम जेम्स। मतलब विलियम जेम्स कौन है? प्रकार्यवादी हैं, प्रमुख प्रवर्तक हैं। मतलब मेन जो प्रकार्यवादी आप मानेंगे तो वो कौन है? William James. लेकिन इसके बाद आप ध्यान दें, जॉन डीवी, केटल और थॉर्नडाइक और वुडवर्थ, इन्होंने प्रकार्यवाद को वैज्ञानिक आधार दिया। जो विलियम जेम्स था वो प्रकार्यवादी था प्रमुख, लेकिन इसके बाद John Dewey, Cattell, Thorndike, Woodworth, इन्होंने क्या किया, प्रकार्यवाद को वैज्ञानिक आधार दिया। मतलब पहले क्या था, वो वैज्ञानिक आधार पे नहीं था, लेकिन ये क्या, इन्होंने क्या किया, उसको वैज्ञानिक आधार पर लेकर गए। तो साथियों उम्मीद करता हूं यहां तक आपको बिल्कुल समझ आया होगा। इसके बाद हम देखते हैं इन्होंने क्या कहा, वो भी देखते हैं। इन्होंने यह जानने का प्रयास किया कि व्यक्ति वातावरण के साथ समायोजन करने में मानसिक अनुभव का किस प्रकार प्रयोग करता है। मतलब साथियों जो प्रकार्यवादी थे, आप सिंपल शब्दों में सम, समझ सकते हैं फंक्शनलिज्म। इन्होंने क्या जानने का प्रयास किया कि जो व्यक्ति है वो वातावरण में समायोजन करने के लिए, मतलब इंसान अगर इन्वायरमेंट में समायोजन करता है, अपने आप को एडजस्ट करता है, तो उस एडजस्ट करने के लिए वो जो दिमागी अनुभव होता है, उसका मानसिक अनुभव होता है, वो किस प्रकार से उसका प्रयोग करता है, किस प्रकार से वो फंक्शन करता है। मतलब आप फंक्शन से समझ सकते हैं कि उसका मानसिक अनुभव किस प्रकार से फंक्शन करता है अपने आप को वातावरण के साथ एडजस्ट करने में। तो साथियों ये इसे हम बोलते हैं प्रकार्यवाद, और उम्मीद कर रहा हूं यहां तक आपको बिल्कुल समझ आया होगा। इसके बाद जो हमारे दो तीन और संप्रदाय हैं जिनसे क्वेश्चन भी निकल के आएंगे, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में बताऊंगा। तो साथियों अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और लाइक भी करें। तो साथियों good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।